Jyotish और जीवन में आपका स्वागत है। श्री गुरु चरणों में नमन कर श्री गणेश की वंदना करता हूं। हम चर्चा कर रहे हैं षट चक्रों के ऊपर, उनके गुणधर्म, उनसे लाभ कैसे लिया जाए, उनमें किसी तरह का दोष उत्पन्न हो जाए तो किस तरह के कष्ट आते हैं, क्या तकलीफ होती है, और यदि हो जाए तो फिर उनसे मुक्ति का रास्ता क्या है, उनसे कैसे मुक्त हो सकते हैं, उन बीमारियों से कैसे छुटकारा पा सकते हैं आध्यात्मिक क्षेत्र में, इस पर चर्चा करते हैं आज के वीडियो में। हम पिछले वीडियो में Muladhar chakra के ऊपर और स्वाधिष्ठान चक्र के ऊपर चर्चा कर चुके हैं। आज के वीडियो में मणिपूरचक्र के ऊपर। मणिपूरचक्र, सूर्य चक्र भी कहते हैं इसको। ये हमारे शरीर का केंद्र बिंदु है। नाभि, नाभि के ठीक पीछे रीढ़ की हड्डी के वहां पर यह केंद्र बनता है। ये चक्र वहां पर स्थित है। नाम ही इसका सूर्य चक्र। सूर्य पृथ्वी के, इस हमारे पूरे ब्रह्मांड के सबसे महत्वपूर्ण ग्रह हैं। सूर्य को हम नारायण कहते हैं, सूर्य नारायण वो पालक हैं जगत के। तो हमारे शरीर में भी यह जो मणिपूरचक्र सबसे महत्वपूर्ण चक्र है। ये जो पांच चक्र हैं पांच तत्वों के, उनमें ये मध्य में स्थित है। पृथ्वी तत्व और जल तत्व इसके नीचे हैं और इस अग्नि तत्व का ये चक्र है मणिपूरचक्र। इसके ऊपर वायु और आकाश दो तत्व इसके ऊपर हैं। ये केंद्र बिंदु है। हमारे सौरमंडल का केंद्र बिंदु सूर्यदेव और हमारे शरीर का केंद्र बिंदु ये क्या है? ये मणिपूरचक्र, ये नाभि के पास जो स्थित है। इस चक्र में किसी भी तरह का दोष उत्पन्न हो जाए, आपने कई बार देखा होगा नाभि का टलना। कई बार जब नाभि टलती है और वहां पर यह जो बीमारी कई बार प्राणलेवा हो जाती है, बहुत घातक सिद्ध होती है। पुराने हमारे बुजुर्ग कई बार बहुत से जो जानते हैं वो कहते हैं कि नाभि में तेल लगाना चाहिए सोते समय, नहाने के बाद भी लगा लेना चाहिए और सोने के बाद भी लगा लेना चाहिए। यह केंद्र बिंदु होने के कारण हमारे पूरे संपूर्ण शरीर का संबंध इससे है। यहाँ पर जब तेल लगाते हैं तो वो जो उसका तेल की जो नमी है, उसका जो जिसको लुब्रिकेंट कह सकते हैं हम, वो पूरे शरीर में पहुंचता है। स्निग्धता पूरे शरीर का रुक्षता, रूखापन समाप्त कर देता है, स्निग्धता ला देता है। एक जिसको कहते हैं हम बिना लुब्रिकेंट के कोई भी मशीन ठीक नहीं चल सकती, तो ऐसे स्निग्ध होना बहुत जरूरी है। इसलिए घी हो, तेल हो, कुछ भी नाभि में लगाने की सलाह दी जाती है। यह जो चक्र है इसके आसपास जितने अवयव हैं, सबसे महत्वपूर्ण है पेट, जठर। वो भोजन पचाने का काम करता है। हम जो कुछ खाते हैं, हमने कितना ही पौष्टिक भोजन ग्रहण किया हो, यदि उसका ढंग से पाचन नहीं हुआ तो वो किसी काम का नहीं, उसका कोई लाभ नहीं हो सकता हमको। भोजन का यदि लाभ यदि हो तभी होता है जब उसका उचित पाचन हो। कितना ही स्वादिष्ट भोजन कर लें हम, आपने देखा होगा कई बार, कितना ही उत्तम, कितना ही स्वादिष्ट भोजन, और वो करने के बाद अगर किसी भी तरह की बेचैनी महसूस होती है, इसका अर्थ ये हुआ कि भोजन बराबर पच नहीं पा रहा है। तो दो कारण हो सकते हैं उसके, या तो हमारी जो जठराग्नि वो कमजोर, वो उसे पचा नहीं पा रही, हमने गरिष्ठ भोजन कर लिया, वो पच नहीं पा रहा तो फिर डकारें आएंगी, खट्टी डकारें आएंगी, इस तरह की समस्या उत्पन्न होगी। या फिर दूसरा कारण, दूसरा कारण है स्वादवश हमने जो हमारी पाचन की क्षमता है उससे अधिक कर दिया। दोनों ही परिस्थितियों में हमको थोड़ी सी बेचैनी महसूस होगी भोजन करने के बाद। सीधा सा अर्थ हुआ इसका। भोजन का आनंद तभी है जब भोजन पचे। यदि हमारी जठराग्नि सही है, पाचन क्षमता भी हमारी सही है, फिर भी भोजन जितना हम करते हैं उससे थोड़ा कम करना चाहिए। भोजन का आनंद लेना है तो भोजन करने के बाद किसी भी तरह की बेचैनी, आलस्य, सुस्ती महसूस नहीं होना चाहिए। अब यदि मान लीजिए कोई समस्या उत्पन्न, रोग उत्पन्न हो जाए तो जठर जठराग्नि यदि मंद होगी तो भोजन पचने में समस्या आएगी। और ये जो नाभि के आसपास है, जठर है, पेट है, और फिर यहां पर यकृत है, यहीं पर लिवर, अगर मान लीजिए उसमें समस्या हो, अधिकांश हमारे जितने भी रसायन बनते हैं जो शरीर के विभिन्न अंगों में हमारे शरीर को पूर्ण रूप से स्वस्थ रखने में जो काम आते हैं, वो सारे के सारे रसायन बनते हैं लीवर में। लीवर इसलिए बहुत महत्वपूर्ण अंग है हमारे शरीर का। अमेरिका की सबसे बड़ी, विश्व की सबसे बड़ी केमिकल फैक्ट्री है डॉ, जो अमेरिका में स्थित है। आज तक वो भी कुल बीस रसायन बना पाई है। बीस से अधिक रसायन डॉ में भी नहीं बनते, उस कंपनी भी नहीं बना पाई। और हमारा ये लीवर, वो हमारे शरीर की आवश्यकता को देखते हुए जो हमारे शरीर में चाहिए प्रकृति नेचुरल, पाँच सौ के लगभग रसायन हमारा ये लीवर बनाता है। Vitamin A, B, C, twelve जितने रसायन हैं जो शरीर के हमारे स्वस्थ रखने के लिए बहुत आवश्यक हैं, वो लीवर में ही बनते हैं।
यदि सूर्य चक्र में किसी तरह की समस्या उत्पन्न हो जाए, यदि ये रोग हो बीमारी का, यह स्वस्थ नहीं होगा तो जठराग्नि को, पेट को, लिवर को, यकृत को, इनको वो अस्वस्थ कर देगा। ये पूर्ण रूप से कार्य नहीं कर पाएंगे। ये कार्य नहीं कर पाएंगे तो सारा स्वास्थ्य का दारोमदार तो पेट पर ही टिका है। सब कहते हैं ना, पेट स्वस्थ, पेट ठीक तो पूरा शरीर ठीक। दूसरा, ये सूर्य चक्र और अग्नि, ये सूर्य आत्मबल का भी कारक है, साहस। अगर ये कमजोर हो तो ये शारीरिक कमजोरी के देने के साथ मानसिक रूप से ये आत्मविश्वास में कमी भी देता है। इसमें यदि किसी तरह की समस्या होगी तो आत्मविश्वास नहीं होगा। और हमें यह नहीं भूलना चाहिए, जीवन की जंग वो आधी तो आत्मविश्वास के दम पर ही जीती जाती है। इसलिए सूर्य चक्र का स्वस्थ होना बहुत आवश्यक है। इसको जागृत कैसे रखा जाए? यह जो चक्र है मणिपूरचक्र, अग्नि देवता है इसके, अग्नि इसका तत्व है। अग्नि जब तत्व है इसका, तो इसकी जो ज्ञानेंद्रियां वो क्या है? नेत्र। हमारी नेत्रों को क्या बोलते हैं? ज्योति का कारक। सूर्य को ज्योति का कारक कहा गया है। और कर्मेंद्रिय क्या है? पेट, और पेट के आसपास के अंग। रुद्र, भगवान शिव का जो क्रोधित स्वरूप है रुद्र, वो देवता है यहाँ के। आग, आग में सौम्यता कहाँ है? जल रही है वो सतत सतत, वो उसमें शांति नहीं। तो भगवान शिव का जो क्रोधित स्वरूप है वो यहाँ के देवता हैं, रंग बीज है यहाँ का। तो यदि हमको सूर्य चक्र से संबंधित किसी तरह की पेट, जठराग्नि, लीवर से संबंधित समस्याएं हों, उनसे मुक्ति के लिए, और यदि हम चाहते हैं ये स्वस्थ रहे, इसमें कोई समस्या ना हो, तो फिर हमको मणिपूरचक्र में यहाँ पर इस पर ध्यान करके हमें मंत्र जाप करना चाहिए, सूर्य अग्नि गायत्री का जप करना चाहिए। हम जैसे पिछले वीडियो में चर्चा कर चुके, उसी तरह से आसन पे, एक सहज आसन पे बैठ करके हम रंग बीज का रंग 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 इस तरह से पाँच से दस मिनट तक रंग बीज का जप करें। र ऊपर अनुस्वार लगा हुआ, रम नहीं है, वो रंग है। और रंग का पाँच से दस मिनट कम से कम, अधिक कर सकते हैं, बहुत अच्छा है, वो जप करना चाहिए। और उसके बाद फिर अग्नि गायत्री का जप करना चाहिए पंद्रह से बीस मिनट। और वो अग्नि गायत्री है औं महाज्वालाय विद्महे अग्निमग्नाय धीमहि तन्नो अग्नि प्रचोदयात् औं नमो नमः। इस अग्नि गायत्री का कम से कम पंद्रह से बीस मिनट जप करना चाहिए। अधिक जितना कर सकेंगे उतना अच्छा है। मुद्रा क्या रहेगी? यह जो उंगली हमारी अनामिका, इस चट्टी उंगली के पास जो उंगली है अनामिका कहलाती, इसको अंगूठे के मूल में लगाएं और फिर इसके मध्य पे अंगूठे से पर उसे हल्का सा दबा के तीनों उंगलियां सीधी रखें। इसी तरह से दोनों हाथों में यह मुद्रा बनाएंगे। इस हाथों को इनको घुटनों पर सीधे ऊपर की तरफ रखते हुए रखेंगे और इन दोनों मंत्रों का जप करेंगे। सूर्य चक्र का जागृत होना, इसका स्वस्थ रहना व्यक्ति को यश कीर्ति प्रदान करता है, शारीरिक रूप से स्वस्थ रखता है, आत्मविश्वासी बनाता है। ये सारे गुण हैं इसका स्वस्थ होने पर। इसलिए सूर्य चक्र बहुत महत्वपूर्ण चक्र है, हमें थोड़ा सा प्रयास करके जागृत करना चाहिए। सूर्यदेव की उपासना से भी ये चक्र स्वस्थ रहता है, जागृत रहता है। और अगर किसी तरह की बीमारी होने पर फिर हमको ये सूर्य, इसका अग्नि गायत्री का और इस रंग बीज का जप वही करना चाहिए। वही हमें उन रोगों से जो इस सूर्य चक्र को नाभि से संबंधित अगर हैं उनसे मुक्ति दिलाएगा। भगवान सूर्य नारायण आप सब पर कृपा करें, आप सबका सूर्य चक्र शुद्ध रहे, स्वस्थ रहे, ताकि आपका जीवन पूरी तरह से यश कीर्ति संपन्न हो। इसी प्रार्थना के साथ मैं आप सबको नमन करता हूं। नमस्कार।